नमस्कार, Nirman_ias में आप सबका स्वागत है और आज हम फ्लू महामारी से लड़ने की डब्ल्यूएचओ की रणनीति के विषय पर चर्चा करेंगे। इसके कुछ इनपुट हमने Rajya Sabha TV, Lok Sabha TV, PIB, Dainik Jagran, the Hindu से लिए हैं। साथ ही Nirman_ias के भी कुछ इनपुट इसमें शामिल हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का विषय। विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा 2019 से 30 के लिए इन्फ्लुएंजा रणनीति जारी की गई है, जिसका उद्देश्य सभी देशों में लोगों को इन्फ्लुएंजा के खतरे से बचाना है। रणनीति का लक्ष्य मौसमी इन्फ्लुएंजा को रोकना, जानवरों से मनुष्यों में इन्फ्लुएंजा के प्रसार को नियंत्रित करना है। इन्फ्लुएंजा दुनिया की सबसे बड़ी सार्वजनिक स्वास्थ्य चुनौतियों में से एक है। विश्व में प्रत्येक वर्ष लगभग एक बिलियन मामले आते हैं, जिसमें से तीन से पाँच मिलियन गंभीर मामले होते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप दो लाख नब्बे हज़ार से छः लाख पचास हज़ार इन्फ्लुएंजा संबंधी मृत्यु होती है। इसके कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिनके बारे में हम जान लेते हैं। डब्ल्यूएचओ ने इन्फ्लुएंजा से बचाव के लिए वार्षिक इन्फ्लुएंजा टीकाकरण को सबसे प्रभावी तरीका बताया है। टीकाकरण गंभीर इन्फ्लुएंजा जटिलताओं के उच्च जोखिम वाले लोगों के लिए और स्वास्थ्य देखभाल कर्मचारियों के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। नई रणनीति सबसे व्यापक और दूरगामी है, जिसे डब्ल्यूएचओ ने इन्फ्लुएंजा के लिए विकसित किया है। यह हर साल आबादी की रक्षा के लिए एक रूपरेखा तैयार करता है और नियमित कार्यक्रमों के माध्यम से महामारी से बचाव में मदद भी करता है। और इसके दो व्यापक लक्ष्य हैं, क्या हैं जान लेते हैं। रोग निगरानी एवं प्रतिक्रिया के माध्यम से रोकथाम और नियंत्रण तथा तैयारियों के लिए मजबूत क्षमताओं का निर्माण करना। इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रत्येक राष्ट्र हेतु एक एकीकृत इन्फ्लुएंजा कार्यक्रम है, जो राष्ट्रीय और वैश्विक तैयारियों तथा स्वास्थ्य सुरक्षा में योगदान देता है। इन्फ्लुएंजा को रोकने, पता लगाने, नियंत्रित करने और उपचार करने हेतु बेहतर उपकरण विकसित करें, जिससे कि अधिक प्रभावी टीके, एंटीवायरल और प्रभावशाली उपचार संभव हो सके। सभी देशों के लिए सुलभ लक्ष्य के साथ इस उद्देश्य की रणनीति को सफलतापूर्वक लागू करने के लिए प्रभावी भागीदारी आवश्यक है। इसके लिए डब्ल्यूएचओ अनुसंधान, नवाचार और बेहतर वैश्विक रोकथाम तथा नियंत्रण के लिए अपनी क्षमताओं में सुधार करने हेतु सभी राष्ट्रों के साथ मिलकर काम करेगा। डब्ल्यूएचओ कार्यक्रम के अंतर्गत नई इन्फ्लुएंजा रणनीति को सफल बनाने हेतु पैंसठ वर्ष से अधिक समय तक के लिए मौसमी रुझानों और संभावित महामारी वायरस की निगरानी के लिए एक साथ काम किया है। यह प्रणाली इन्फ्लुएंजा के लिए वैश्विक चेतावनी प्रणाली की रीढ़ के रूप में कार्य करती है। इन्फ्लुएंजा रणनीति महामारी की स्थिति में जीवन रक्षक टीके और उपचार तक पहुंच प्रदान करती है और उद्योग से सार्थक उद्योग के माध्यम से सभी राष्ट्रों में महामारी रोकथाम हेतु क्षमता निर्माण का कार्य भी करती है।
सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए मुख्य क्षमता में सुधार करने तथा वैश्विक तैयारियों को बढ़ाने की रणनीति डब्ल्यूएचओ और सदस्य राष्ट्रों, शिक्षा, नागरिक समाज, उद्योग और आंतरिक एवं बाहरी विशेषज्ञों के इनपुट के साथ एक परामर्श प्रक्रिया के माध्यम से विकसित की गई थी। देशों को अपनी इन्फ्लुएंजा क्षमता को मजबूत करने के लिए सामान्य रूप से संक्रमण का पता लगाने में अप्रत्यक्ष लाभ होगा, क्योंकि देश इबोला या मध्य पूर्व श्वसन सिंड्रोम से संबंधित अन्य संक्रामक रोगों की बेहतर पहचान करने में भी सक्षम होंगे। नई डब्ल्यूएचओ वैश्विक इन्फ्लुएंजा रणनीति के कार्यान्वयन के माध्यम से दुनिया हर साल इन्फ्लुएंजा के प्रभाव को कम करने और एक इन्फ्लुएंजा महामारी और अन्य सार्वजनिक स्वास्थ्य आपात स्थितियों के लिए अधिक तैयार होगी। कैसे होता है स्वाइन फ्लू, दृष्टि डालते हैं। Swine flu influenza A virus के एक स्ट्रेन के कारण होता है। यह सुअरों से इंसान में संचालित होता है। समय पर इलाज नहीं होने पर एच वन एन वन घातक भी हो सकता है। Influenza A swine flu virus H one N one द्वारा संक्रमित एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलता है। यह वायरस बहुत तेजी से फैलता है। स्वाइन फ्लू के लक्षणों की यदि हम बात करें तो वह निम्न प्रकार से हैं। स्वाइन फ्लू हल्के फ्लू या स्वाइन फ्लू बुखार, खांसी, गले में खराश, नाक बहने, मांसपेशियों में दर्द, सर दर्द, ठंड और कभी-कभी दस्त और उल्टी के साथ आता है। स्वाइन फ्लू में खांसी या गले में खराश के साथ 100 डिग्री फ़ारेनहाइट से अधिक तक बुखार हो सकता है। निदान की पुष्टि आरआरटी या पीसीआर तकनीक से किए गए लैब टेस्ट से होती है। हल्के मामलों में सांस लेने में परेशानी नहीं होती है। लगातार बढ़ने वाले स्वाइन फ्लू में छाती में दर्द के साथ उपरोक्त लक्षण जैसे श्वसन दर में वृद्धि, रक्त में ऑक्सीजन की कमी, कम रक्तचाप, भ्रम, बदलती मानसिक स्थिति, गंभीर निर्जलीकरण और अंतर्निहित अस्थमा, गुर्दे की विफलता, मधुमेह, दिल की विफलता, सीओपीडी हो सकता है। किसी व्यक्ति को खांसी, गले में दर्द, बुखार, सर दर्द, उल्टी के लक्षण हैं तो स्वाइन फ्लू की जांच करानी चाहिए। इस स्थिति में दवाई केवल चिकित्सक की निगरानी में ही लेनी चाहिए। इसके उपाय क्या-क्या हो सकते हैं देख लेते हैं। लगातार हाथ धोने से स्वाइन फ्लू से बचने में मदद मिल सकती है। जब आप किसी से हाथ मिलाएं या दरवाजे के हैंडल, कीबोर्ड या किसी टेबल को छुएं तो हमेशा हैंड सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। सुनिश्चित करें कि आप फलों और सब्जियों को पानी से धो रहे हों। अगर आप भीड़-भाड़ वाली जगहों पर जाते हैं तो फ्लू मास्क पहनें। स्वास्थ्य विभाग ने जारी किए हैं ये कुछ दिशा निर्देश जो निम्न प्रकार से हैं। स्वाइन फ्लू के बढ़ते मामलों को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग की ओर से आवश्यक दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य सेवा महानिदेशालय द्वारा अस्पतालों में डॉक्टरों और कर्मचारियों को मास्क का इस्तेमाल करने का भी दिशा निर्देश दिया गया है। प्रशासन के पास स्वाइन फ्लू के इलाज के लिए औषधि उपलब्ध है। अस्पतालों में इलाज का पूरा प्रबंध है। राष्ट्रीय रोग नियंत्रण कार्यक्रम अर्थात एनसीडीसी के अनुसार 2018 में दिल्ली में स्वाइन फ्लू के 136 मामलों की पुष्टि हुई थी, जबकि इस साल पहले महीने में ही एक सौ अड़सठ मामलों की पुष्टि हो चुकी है।
देखते हैं आज की प्रारंभिक परीक्षा का प्रश्न क्या है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इन्फ्लुएंजा का टीका फ्लू होने की गारंटी देता है और अन्य प्रकार के वायरस से रक्षा भी करता है। दूसरा, पोषक आहार के साथ शारीरिक व्यायाम इन्फ्लुएंजा को रोकने में सहायक है। तीसरा, इन्फ्लुएंजा वायरस हमारे शरीर में नाक, कान और मुंह द्वारा प्रवेश करता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? एक और दो, केवल दो, दो और तीन, उपयुक्त सभी। देखते हैं आज की मुख्य परीक्षा का प्रश्न क्या है। इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारियां अधिकतर साफ सफाई का उचित ख्याल न रखने एवं जलवायुवीय कारकों से प्रभावित होती है। सरकार द्वारा इसका उपचार उपलब्ध कराया जा रहा है। ऐसी संक्रामक बीमारियों का इलाज सिर्फ सरकारी पहल ही नहीं अपितु जन जागरूकता के साथ परंपरागत चिकित्सा पद्धति भी है। समीक्षा करें। इस वीडियो का PDF लिंक आप डिस्क्रिप्शन से प्राप्त कर सकते हैं। हम आशा करते हैं ये मुद्दा आपकी परीक्षा में मददगार साबित होगा। इस प्रकार के टॉपिक्स हम भविष्य में भी लाते रहेंगे। धन्यवाद।